Hello friends, welcome back to my YouTube channel technical Madar. दोस्तों आज ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि आज की इस वीडियो में ऐसे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आप एक 40 एम्पेयर की सोलर वाली बैटरी का बैकअप जो है वो लाइव टेस्ट कराओ। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं एक वीडियो बनाऊं और आप लोगों को ये बताऊं कि एक जो 40 एम्पियर की सोलर वाली बैटरी होती है उस पर हम कितना वाट लोड कितने घंटे चला सकते हैं, जिससे हमें खरीदने के बाद किसी भी तरह की कोई दिक्कत ना हो। और इस वीडियो में साथ साथ बैकअप के साथ साथ मैं ये भी बताऊंगा किस कंपनी की बेस्ट है, कितने रुपए प्राइस है और कितने साल तक इसकी वापसी है। तो इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ प्लीज़ जो नीचे लाल कलर का बटन है सब्सक्राइब वाला, उसको दबाकर सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो अच्छी लगे फिर भी लाइक करना, वीडियो ना अच्छी लगे फिर भी लाइक करना। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप ये बैटरी देख सकते हो, ये ओकाया कंपनी बिल्कुल नई battery Okaya never stop India solar tubular battery और देखने में इस टाइप की है। अभी मैं इस बैटरी को बाहर निकाल लेता हूँ, इस वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करता हूँ, फटाफट मैं इसको बाहर निकालता हूँ फिर आपको समझाता हूँ। तो फाइनली दोस्तों मैंने इस बैटरी को बाहर निकाला और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो इस बैटरी के साथ या किसी भी नई बैटरी के साथ या किसी भी ऐसी चीज़ के साथ जिसके साथ जिसकी गारंटी आती हो उसके साथ गारंटी कार्ड जरूर होता है। गारंटी कार्ड होता है या फिर वारंटी कार्ड होता है। इसको बहुत ज़्यादा संभाल के रखें क्योंकि जब चेंज करने का टाइम आता है तो इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है और बिना इसके चेंज नहीं होती है, ना इस कोई क्लेम होता है। उसके साथ साथ दोस्तों ये नट मिलते हैं जो कि कंपनी के साथ आते हैं, इसको जरूर लगवाएं, ये ओरिजिनल नट होते हैं, इससे बैटरी पर कार्बन वगैरह नहीं आता है। बैट हर बैटरी के साथ जेली आती है, जेली को यहाँ पर इस्तेमाल करें दोनों तरफ, इससे कार्बन नहीं आता है, यहाँ पर लगाएं। और बैटरी के साथ ये फ्रूट फ्रूट होते हैं, बैटरी ये यहाँ पर खोलने के बाद ठीक है इस टाइप से यहाँ पर लगाए जाते हैं, ये आप देख सकते हो। यहाँ पर ग्रीन पे रेड पे आएगा तो उसमें वाटर कम होगा और हमेशा डिस्टिल वाटर का यूज़ करें। तो फाइनली मैं इस पर एक इन्वर्टर लगाता हूँ। इन्वर्टर लगाने के बाद इस पर 200 वाट का लोड डालता हूँ, फिर देखता हूँ कितने घंटे चलता है इस पर, जिससे हमें अंदाज़ा लग जाएगा कि अगर हमारे घर 50 वाट का लोड है तो, तो कितने घंटे चल पाएगा। दोस्तों दोस्तों हमारे पास एक इन्वर्टर रखा हुआ था जो कि हमारा सर्विस वाला इन्वर्टर है और ये ए क्यू सेवन हंड्रेड प्लस है। इसमें सब फ्यूचर्स हैं, इसको हम ऑन करके पहले तो हम इसको फाइनली जो इसके रेड वाले और ब्लैक वाले तार हैं इसमें बैटरी में कस लेते हैं, फिर हम 200 वाट का बल्ब लोड डालकर, क्योंकि हम ज़्यादा लोड डालकर टेस्ट करेंगे क्योंकि रात का टाइम है और पता चल जाएगा कि कितने वाट लोड, फिर हम इसके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इतने वाट लोड इतनी देर चला तो 50 वाट या 100 वाट कितनी देर चलेगा। दोस्तों दोस्तों मैंने इन्वर्टर को बैटरी में कस लिया है, ठीक है। एक बार इन्वर्टर को ऑन करता हूँ, ये मैंने इन्वर्टर को ऑन किया, इको का इसमें ऑप्शन जल गया है, ठीक है। उससे पहले आप लोगों को एक बार ये भी चेक करवा देता हूँ कि फुल चार्ज जो बैटरी होती है उसकी गारंटी जो होती है वो कितनी होती है, ठीक है। हालांकि ये बैटरी फुल चार्ज है या भी या फिर नहीं है। दोस्तों दोस्तों इसकी गारंटी जो है वो 1200 है, 1220 गारंटी है, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि ये बैटरी जो है वो 200 वाट लोड पे कितने घंटे चलती है। दूसरे सेल की भी एक बार चेक कर लेता हूँ। ऐसा होता है कभी कभी कंपनी से बैटरी डाउन आ जाती है।
तो ऐसा ना ऐसा ना हो कि आपको किसी तरह की कोई गलत जानकारी मिले। ठीक है दोस्तों, बैटरी चार्ज है और अब हम इस पर जो है लोड डाल के चेक करते हैं फटाक से। दोस्तों हमारा सेटअप तैयार हो गया है। ये एक 200 वाट का बल्ब है जो कि आपको आसानी से यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है। 200 वाट का ये बल्ब है, इसका आप साइज देख सकते हो बड़ा है। और इसको इन्वर्टर के पीछे हम लगा देते हैं इसके प्लग को, ठीक है। इसके प्लग को हमने इन्वर्टर के पीछे लगा दिया। एक बार हम ऑन कर ऑफ करके दिखाते हैं। ये इन्वर्टर को ऑफ किया, ये इन्वर्टर को ऑन कर दिया, ठीक है। उसके साथ साथ जो इन्वर्टर का लाइट वाला बोर्ड प्लग है वो यहाँ पर रख दिया मैंने कि आप लोगों को ये ना लगे कि किसी भी तरह की गलत वीडियो। मुझे कुछ नहीं मिलता है दोस्तों, आप लोगों को बस सही जानकारी देना है। और मैं आपको टाइम दिखा देता हूँ, बारह बज के दो मिनट पे हमने स्टार्ट किया, हम मान लेते हैं बारह, हमने टाइम जो है इसको सेट किया है। अब जितने भी टाइम इसमें ऊपर होगा वो आपको पता चल जाएगा कि 200 वाट का लोड इतने घंटे इस बैटरी पर चल सकता है ओकाया की 40 एम्पीयर। अभी मैं इस वीडियो में इसके प्राइस वगैरह भी बता दूंगा, जब ये डाउन होगी बैटरी तो वीडियो को देखते रहिए, वॉच करते रहिए। हर 10 मिनट के बाद मैं बैटरी को चेक। दोस्तों अभी इस बैटरी पर ये 40 एच की ओकाया सोलर बैटरी पर टोटल 18 मिनट 200 वाट का बल्ब जलते हुए हो गया है, ठीक है। बारह बज के दो मिनट में मैंने इस पर लोड डाला था, अभी बारह बज के बीस मिनट हो रहे हैं और देखते हैं ये बैटरी कितनी देर चलती है 200 वाट लोड पर। फाइनली आप लोग इस वीडियो को देखते रहिए। अभी तक जिन लोगों ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। ऐसी बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए मेरे इन्वर्टर और बैटरी की बहुत सारी रेट वगैरह वाली वीडियो लेकर आता रहता हूँ अपने चैनल पर। फ्रेंड्स फाइनली दोस्तों इस बैटरी पर अभी जो है वो 33 मिनट लोड चलते हुए हो गया है, ठीक है। और देखते हैं कि कितने देर इस पे चलता है, आप लोग देखते रहिए और ऐसे ही प्यार से आप लोग इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों फाइनली जो है ये इन्वर्टर और ये बैटरी जो है इसमें लो बैटरी का ऑप्शन जो है वो जलने लगा है, ठीक है। अभी मैं आपको टाइम भी दिखा देता हूँ कि ये बैटरी, इस बैटरी पर 200 वाट का लोड कितनी देर चला है। हालांकि 20 से 25 मिनट और चल सकता था अगर इस बैटरी को हम एक से डेढ़ घंटा चार्जिंग पे लगाते। ये बात बिल्कुल सच है और सही है, मैं कुछ भी गलत बताना नहीं चाहता हूँ ना। मैं अगर आपको गलत बताऊंगा तो मेरा फ़ायदा, ना अगर मैं आपको सही बताऊंगा तो मेरा फ़ायदा। मैं जो सच होता है, जो सही होता है वो बताता हूँ वीडियो में। बारह बज के सैंतालीस मिनट हो रहे हैं और हमने जब लोड डाला था तो इस पर जो टाइम हो रहा था वो मैं आपको दिखा देता हूँ, वो बारह बज के दो मिनट हो रहा था, ठीक है। पैंतालीस मिनट इस 200 वाट लोड ये 40 एच की बैटरी पर चला है। अगर हम 50 वाट की बात करें तो ये जो है एक समथिंग ऐसी मान के चलिए कि दो ढाई घंटे चला है, ठीक है। ये 200 वाट लोड है, ज़्यादा लोड होता है, इतना लोड नहीं डाल सकते इस बैटरी पर, कम देर चलेगा। तो अगर आपको ये एक परसेंट भी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए। फ्रेंड्स चलते हैं किसी और वीडियो की तरफ, तब friends bye bye, good bye, take care.